Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari। मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal के इंग्लिश वाले बुक सॉल्व कर रहे हैं, उसी को कंटिन्यू करता है। Time and Distance चैप्टर चल रहा है, पार्ट नंबर फाइव के अपन शुरू करने जा रहे हैं। देखते हैं क्या है पहला सवाल। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, a long distance runner runs nine laps of a 400 meters track every day. His timings in minute for four consecutive days are 88, 96, 89 and 87 respectively on an average. How many meters per minute does the runner covers? ये कह रहा है कि एक रनर है वो चार चार सौ मीटर के नाइन लैप्स लेता है एक दिन में, ठीक है। ये कह रहा है कि इस तरीके से वो चार दिन तक चलता है, तो एक दिन पहले दिन का टाइम दे रखा है, दूसरे दिन, तीसरे दिन और चौथे दिन, चारों दिन के उसका टाइम दे रखा है कि भाई इसने नाइन लैप पूरे करने में कितना कितना समय लिया है, इन मिनट्स से आपको टाइम दे रखा है। तो आपको पूछा है कि उसकी एवरेज स्पीड कितनी है, इस पूरे चार दिनों के दौरान उसकी एवरेज कितनी थी, एवरेज स्पीड कितनी थी, ये आपको फाइंड करना है। क्लियर है? तो कैसे करना है इस सवाल को देखो। एवरेज स्पीड निकालने का एक सिंपल सा फॉर्मूला आपको याद रखना है। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. जितनी भी कुल मिला के दूरी तय हुई है उसके अंदर अपन कुल मिला के जो समय है, टाइम जो है, उसका डिवाइड लगा देंगे, अपना आंसर मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखते हैं चार दिनों की बात चल रही है, एक दिन में वो नौ लैप लगाता है और एक लैप चार सौ मीटर का है, तो नौ लैप टोटल मिला के कितने मीटर्स के हो गए, छत्तीस सौ मीटर के हो गए, ठीक है। मतलब एक दिन में वो छत्तीस सौ मीटर चलता है। इस तरीके से वो चार दिन तक चलता है, तो एक दिन में छत्तीस सौ है तो चार दिन में कितने चलेगा, तो यहाँ पे एक बार और इंटू चार कर देता हूँ, तो ये मुझे क्या मिल गया, कुल मिला के दूरी चार दिनों में कुल मिला के कितनी दूरी तय हुई है वो मुझे मिल गई। क्लियर है? उसके बाद अपॉन में अपन क्या करते हैं, कुल समय। तो कुल समय देख लो, पहले दिन का समय इतना है, दूसरे दिन का इतना है, तीसरे दिन का इतना है और चौथे दिन का समय इतना है। इन सबको ऐड करने पर कितना मिल रहा है वो अपना कुल समय हो जाएगा। तो इन सबको देखो डायरेक्टली अपन अगर ऐड करते हैं, इन सबको ऐड करने पर मुझे कितना मिल रहा है, यहाँ पे तीन सौ साठ मिल रहा है। इन सबको ऐड करने पर कितना मिल रहा है, तीन सौ साठ। इन सबको ऐड करना है नॉर्मली और कुछ भी नहीं करना। मैंने डायरेक्ट ऐड कर लिया, कैसे ऐड कर लिया, क्योंकि इन सबका एवरेज नाइन्टी आ रहा है, इन सबका एवरेज मुझे दिख रहा है डायरेक्टली नाइन्टी है। चार टोटल नंबर ऑफ टर्म्स चार है, तो नाइन्टी इंटू चार कितना हो गया, तीन सौ साठ। अब इसको सॉल्व करता है, देखो जीरो से जीरो कट गया, चार से इसको काट दिया नौ बार में, नौ से ये कट गया, कितना मिला चालीस के बाद। तो एवरेज स्पीड कितनी हो गई, चालीस चालीस मीटर पर मिनट, चालीस मीटर पर मिनट में अपना आंसर है। क्लियर है? डिवाइड में मीटर, डिवाइड में जो टाइम है वो मिनट के अंदर था, ऊपर जो डिस्टेंस थी वो मीटर में लिखी थी अपन ने, इस वजह से। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, an express train travelled at an average speed of 100 kilometre per hour, stopping for 3 minutes after 75 kilometre. A local train travelled at a speed of 50 kilometre per hour, stopping for 1 minute after every 25 kilometre.
If the trains begin travelling at the same time, how many kilometres did the local train travel in the time it took the express train to travel 600 kilometre? Question को हिंदी में भी ध्यान से समझे, इंग्लिश वाले तो इंग्लिश में समझ ही चुके हैं, हिंदी मीडियम वाले भी एक बार सवाल को समझ ले। क्या कह रहा है कि एक एक्सप्रेस ट्रेन है, उसकी स्पीड दे रखी है हंड्रेड किलोमीटर पर आवर, ठीक है। वो क्या करती है, ट्रेन के हर पिचहत्तर किलोमीटर चलने के बाद में तीन मिनट के लिए रुकती है। जैसे पिचहत्तर किलोमीटर पूरे हुए तीन मिनट के लिए रुकेगी, फिर से पिचहत्तर मिनट चलेगी, फिर से तीन मिनट रुकेगी, इस तरीके से चलती जा रही है। एक दूसरी लोकल ट्रेन है, उसकी स्पीड है पचास किलोमीटर प्रति घंटा, और ये जो ट्रेन है वो हर पच्चीस किलोमीटर के बाद में एक मिनट रुकती है। क्लियर है, दोनों ट्रेन के बारे में अलग अलग दे दिया। आगे क्या कह रहा है सवाल, दोनों की दोनों ट्रेन एक साथ शुरू करती है चलना, दोनों की दोनों ट्रेन एक साथ चलना शुरू करती है। तो सवाल में आपको पूछा है कि लोकल ट्रेन कितने किलोमीटर चलेगी उतने समय में जितने समय में एक्सप्रेस ट्रेन 600 किलोमीटर चलती है। मतलब आपको सबसे पहले तो टाइम निकालना पड़ेगा, भाई एक्सप्रेस ट्रेन को कितना टाइम लगा 600 किलोमीटर तय करने में, उस समय में लोकल ट्रेन कितनी चलेगी, कितने किलोमीटर चलेगी, वो आपको फाइंड करना है। तो इन चारों ऑप्शन में से क्या आंसर होगा, पहले आप खुद ट्राई करेंगे, उसके बाद यहाँ पे सॉल्यूशन को देखेंगे। तो सबसे पहले देखो क्या करना है इस सवाल में, मैं बता देता हूँ कि एक्सप्रेस ट्रेन को कितना टाइम लगा, पहले अपन वो पता लगा लेते हैं। टाइम अगर मिल गया तो सिंपल सा लोकल ट्रेन ट्रेन जो है कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी वो निकाल लेंगे। तो टाइम निकालता है अपन, देखो सबसे पहले तो टाइम किस तरीके से निकालना है, 600 किलोमीटर की दूरी तय करनी है एक्सप्रेस ट्रेन को। एक्सप्रेस ट्रेन को कितनी दूरी तय करनी है, 600 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, ठीक है। अब वो 600 किलोमीटर की दूरी तय कर रही है, 100 किलोमीटर पर आवर से कितना टाइम लगेगा, तो distance upon speed is equal to क्या होता है, time. Distance upon speed is equal to क्या होता है, टाइम। यानी यहाँ से कितना मिल गया देखो डायरेक्टली मुझे छः घंटे, यानी 600 किलोमीटर तय करने में उसको छः घंटे लगेंगे अगर वो नॉन स्टॉप चलती है तो। लेकिन वो नॉन स्टॉप थोड़ी चलती है, वो तो हर पिचहत्तर किलोमीटर के बाद में तीन मिनट रुकी है। तो अभी भी ये छः किलो छः घंटे जो है वो एक्चुअल आंसर नहीं है, अभी तक एक्चुअल टाइम नहीं है, ये सिर्फ कब का टाइम है जब वो गाड़ी नॉन स्टॉप चलती है। गाड़ी तो रुक रुक के चल रही है, हर पिचहत्तर किलोमीटर के बाद तीन मिनट रुक रही है, तो वो टाइम भी तो अपन को ऐड करना पड़ेगा जितने समय में वो रुकी है। तो कैसे करेंगे देखो, पिचहत्तर मिनट जैसे ही हुए तीन मिनट रुकी, उसके बाद डेढ़ सौ मिनट पे रुकेगी, उसके बाद कहाँ पे रुकेगी देखो दो सौ पच्चीस पे रुकेगी, उसके बाद कहाँ पे रुकेगी तीन सौ पे, फिर तीन सौ पचहत्तर, हर पिचहत्तर किलोमीटर के बाद में रुक रही है। देखो तीन सौ पचहत्तर के बाद में कहाँ पे रुकेगी, चार सौ पच्चीस पे, सॉरी चार सौ पच्चीस नहीं साढ़े चार सौ पे रुकेगी, साढ़े चार सौ के बाद में कहाँ पे रुकेगी, पाँच सौ पच्चीस पे रुकेगी, पाँच सौ पच्चीस के बाद छः सौ पे रुकेगी, लेकिन छः सौ पे तो रोकने की जरूरत नहीं है, छः सौ पे तो पहुंच गई गाड़ी, अब वो टाइम काउंट करने की आपको जरूरत नहीं है। तो हर जगह तीन तीन मिनट रुकी है, कुल मिला के देखो ये कितना टाइम हो गया, ये कुल मिला के सात बार है, सात इंटू तीन कितना हो गया इक्कीस मिनट, यानी छह घंटे तो कब लगते जब वो नॉन स्टॉप चलती, लेकिन इक्कीस मिनट एक्स्ट्रा लग रहे हैं क्योंकि वो रुक रुक के चल रही है। क्लियर है। तो एक्सप्रेस ट्रेन को कितना समय लगा, छह घंटे और इक्कीस मिनट। कितना समय लग गया, छह घंटे और इक्कीस मिनट। यहाँ तक क्लियर है? आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया पूरी तरीके से। अब इस समय में लोकल ट्रेन कितने किलोमीटर की दूरी तय कर लेगी ये आपको फाइंड करना है। इतने समय में लोकल ट्रेन जो है वो कितने किलोमीटर की दूरी तय कर लेगी ये अपन को चेक करना है। देखो शुरू करते हैं। लोकल ट्रेन की स्पीड कितनी है? लोकल ट्रेन की स्पीड है अपने पास पचास kilometre per hour, पचास किलोमीटर पर आवर स्पीड है, ठीक है। एक बार के लिए 21 मिनट को साइड में रख लेता हूँ। पहले तो मैं छः घंटे के लिए निकाल लेता हूँ कि भाई छः घंटे में वो लोकल ट्रेन कितनी चल लेती है, फिर अलग से देख लेंगे इक्कीस मिनट का क्या हिसाब किताब है। तो एक घंटे में अगर पचास चलती है तो छः घंटे में कितनी चलेगी? छः घंटे में चलेगी अपने पास तीन सौ किलोमीटर। छः घंटे में कितनी चलेगी? तीन सौ किलोमीटर चलेगी। आई बात समझ में यहाँ तक? तीन सौ किलोमीटर चल रही गाड़ी। अभी भी काम पूरा नहीं हुआ, अभी भी इक्कीस मिनट तक गाड़ी को चलाना है, लेकिन जब तक वो तीन सौ किलोमीटर तय करेगी लोकल गाड़ी, तो बीच बीच में वो लोकल गाड़ी भी तो रुकी थी, तो वो वाला टाइम भी तो अपन को देखना पड़ेगा कितना लग रहा है। तो 300 किलोमीटर तक के लिए देख लेते हैं कि लोकल गाड़ी कितने बार रुकी है, कितना टाइम लगा है रुकने में। तो सवाल में दे रखा है कि हर 25 किलोमीटर के बाद में एक मिनट के लिए वो गाड़ी रुकती है, ठीक है। देखो कहाँ कहाँ पे रुकेगी, 25 पे रुकेगी, उसके बाद 50 पे रुकेगी, 50 के बाद में कहाँ पे रुकेगी वो पचहत्तर पे रुकेगी, उसके बाद 100 पे रुकेगी, 125 पे रुकेगी गाड़ी, इसके अलावा डेढ़ सौ पे रुकेगी, 175 पे रुकेगी, 200 पे रुकेगी, 225 पे, यहाँ पे 250 पे रुकेगी, उसके बाद 275 पे रुकेगी, और उसके बाद 300 पे आके हालांकि पहुंच तो जाएगी गाड़ी, लेकिन 300 तो अपन ने केवल इस छः घंटे के लिए देखा है, गाड़ी तो अभी चल ही रही है लोकल वाली, तो 300 के लिए भी काउंट टाइम यहाँ पे एक बार के लिए काउंट कर देते हैं। कितना हो गया देखो एक बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, बारह मिनट, मतलब छः घंटे तक के लिए पहले मैंने डिस्टेंस निकाली, कितना मिला मुझे 300 किलोमीटर। 300 किलोमीटर में मुझे पता चला कि इस 300 किलोमीटर के दौरान वो 12 मिनट तो केवल रुकी हुई थी गाड़ी बीच में, यानी 12 मिनट में इस 21 में से 12 तो माइनस ही कर लूँ, 21 में से 12 चले जाएंगे, कितने बचेंगे पीछे 9 मिनट। मतलब यहाँ से इसका टाइम मुझे कितना मिला था, 6 घंटे और 21 मिनट, 6 घंटे और 21 मिनट, उसमें से 12 मिनट के लिए तो ये गाड़ी रुकी थी बीच में, तो वो 12 मिनट मैंने हटा लिया क्योंकि रुकी थी तो उसमें तो वो चली नहीं है, तो बचा कितना समय 9 मिनट। अब देख लो 9 मिनट में वो कितनी चली है, तो वो भी निकाल लेते हैं। 300 किलोमीटर तो चल ली, इसके अलावा 9 मिनट में कितनी चलेगी, तो देखो स्पीड कितनी है मेरे पास 50 है, स्पीड इंटू टाइम करते हैं तो अपन को क्या मिलता है, डिस्टेंस मिल जाती है। टाइम मिनट में है, 60 से डिवाइड कर दिया ताकि एक इसके अंदर हो जाए, आवर के अंदर चेंज हो जाए। जीरो से जीरो कट गया, तीन से काट दिया तीन बार में, तीन से काट दिया दो बार में, पाँच इंटू तीन पंद्रह, पंद्रह बटा दो कितना होता है सात पॉइंट पाँच। तो तीन सौ और सात पॉइंट पाँच कुल मिला के कितना हो गए तीन सौ सात पॉइंट पाँच किलोमीटर, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आई होप ये सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया। ये सवाल मैंने आपको समझाने के हिसाब से step by step one by one समझाया है। एग्जाम में अगर ये सवाल आता है तो आपको फास्ट करना है, समझने के हिसाब से मैंने इसको वन बाय वन धीरे धीरे समझाया। अब आई होप आपको सवाल अच्छी तरीके से समझ में आ चुका है। एक बार आप इस सवाल को खुद भी बिना देखे ट्राई करेंगे, उसके बाद अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। अगला सवाल क्या है देखो।
अगला सवाल है, a car starts running with the initial speed of 40 kilometre per hour when it's in when its speed increasing every hour by 5 kilometre per hour, how many hours will it take to cover a distance of 385 kilometre. एक कार है वो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलना शुरू करती है, क्लियर है। लेकिन क्या होता है कि हर एक घंटे के बाद में उस कार की स्पीड 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ जाती है। तो आपको यहाँ पे पता लगाना है कि वो कार तीन सौ पचासी किलोमीटर ट्रैवल करने में कितना समय लेगी, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखो क्या हुआ कि 40 किलोमीटर प्रति घंटा से उसने चलना शुरू किया, यानी पहले घंटे में वो 40 किलोमीटर चलेगी, पहले घंटे में वो कितनी चलेगी, 40 चलेगी। जैसे ही एक घंटा खत्म हुआ उस गाड़ी की स्पीड कितनी हो गई, पैंतालीस हो गई, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ गई, कितनी हो गई, पैंतालीस। अब अगले एक घंटे के लिए वो किस स्पीड से चलेगी, पैंतालीस की स्पीड से चलेगी। तो एक घंटे में वो कितनी दूरी तय कर लेगी, पैंतालीस। यानी पहले घंटे में चालीस, दूसरे घंटे में पैंतालीस, अगले घंटे में कितना पचास, अगले घंटे में कितना पचपन। इस तरीके से हर प्रत्येक घंटे बाद पाँच पाँच किलोमीटर ज़्यादा ट्रेवल करती जा रही है। तो इस प्रकार से ये कब तक चलती जाएगी, जब तक कि इन सब का सम, इन सब का योग कितना हो जाए, तीन सौ पचासी हो जाए। जैसे तीन सौ पचासी पे पहुंचेंगे गाड़ी रुक जाएगी और अपन टाइम नोट कर लेंगे कितना टाइम लगा। तो इन सब का योगफल मुझे कितना चाहिए, तीन सौ पचासी चाहिए, क्लियर है। अब यहाँ पर अपन एक चीज़ देखेंगे, plus five plus five plus five हो रहा है, यानी एक तरीके से समांतर श्रेणी है, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, एपी है। एपी के अंदर सम निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, अपन ने पहले भी देखा है, N by two, two A plus N minus one into D. AP के अंदर सम निकालने का ये फॉर्मूला होता है। अगर आपको नहीं याद है तो ये फॉर्मूला याद कर ले, अच्छा फॉर्मूला है, काम का फॉर्मूला है। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ टर्म्स, तो एन बाई टू, यहाँ से नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब यहाँ से जितने नंबर ऑफ टर्म्स मिलेंगे वही अपना आंसर हो जाएगा, कितने घंटे लगे वही एन हो जाएगा, आंसर होगा अपना। फिर यहाँ पे टू इंटू ए, ए कितना है चालीस है, तो टू ए कितना हो जाएगा अस्सी हो जाएगा, डायरेक्टली यहाँ पे लिख दो अस्सी। उसके बाद में N minus one into D, D का मतलब होता है डिफरेंस, कितना है पाँच पाँच का डिफरेंस है, तो यहाँ पे लिख देते हैं पाँच। ये पूरा का पूरा जो सम है वो किसके इक्वल होना चाहिए, तीन सौ पिचासी के इक्वल होना चाहिए। ये पूरा का पूरा सम किसके इक्वल होना चाहिए, तीन सौ पिचासी के इक्वल होना चाहिए, क्लियर है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके आपको एन की वैल्यू फाइंड करनी है, क्लियर। अब एक तरीका तो इसको पूरा सॉल्व करो और दूसरा तरीका है डायरेक्ट यहाँ पे ऑप्शन पुट करो, देख लो कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, वही अपना आंसर हो जाएगा डायरेक्टली। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट फर्स्ट ऑप्शन से शुरुआत करते हैं सात के साथ, एन की जगह सात रख के देखते हैं। एन की जगह मैंने यहाँ पे रख दिया सात और इसकी जगह भी यहाँ पे रख दिया सात। इस पूरे को सॉल्व करने पर तीन सौ पिचासी आना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं एक बार, सात में से एक जाएगा छः, छः इंटू पचास कितने हो गए तीस, और तीस और अस्सी कितने हो गए एक सौ दस, यानी इस पूरे को सॉल्व करने पर कितना मिला मुझे एक सौ दस मिला। और एक सौ दस में जब दो का भाग लगाया तो यहाँ पर मुझे मिल गया पचपन, और पचपन इंटू सात करते हैं तो पचपन इंटू सात बिल्कुल सही है, तीन सौ पचासी ही होता है, क्लियर है। तो ऑप्शन सेटिस्फाई करने में पता चला कि ऑप्शन ए ने ही सेटिस्फाई कर दिया, तो बाकी ऑप्शन आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन ए ही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्लियर है। बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या कह रहा है।
The speed of a car increases by 2 kilometres after every 1 hour. If the distance travelled in the first 1 hour was 35 kilometre, what was the total distance travelled by the car in 12 hours. बिल्कुल सेम सवाल है जो अपन ने पहले वाला किया था, थोड़ा सा चेंज है। भाई ये कार है, उसकी स्पीड हर एक घंटे के बाद 2 किलोमीटर पर आवर बढ़ जाती है, ठीक है। पहले घंटे वो कितनी चली थी, 35 किलोमीटर चली थी। तो आपको फाइंड करना है कि वो इस तरीके से 12 घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगी। इस बार आपको एन की वैल्यू पहले से दे रखी है, इन सब का सम कितना होगा वो आपको डायरेक्टली पूछा है। तो देखो क्या है कि पहले घंटे में 35 किलोमीटर चली, अगले घंटे में कितना चलेगी, 37 चलेगी, अगले घंटे में कितना चलेगी, 39 चलेगी, अगले घंटे में कितना चलेगी, 41। इस तरीके से चलती जाएगी। कब तक चलती जाएगी, जब तक कि 12 घंटे नहीं हो जाते। कुल मिला के कितने घंटे हो जाते हैं, 12 घंटे। इन सब का सम अपन को चेक करना है, 12 टर्म्स है कुल मिला के आगे 12 टर्म्स है, इन सब का सम जो भी होगा वही अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो वही सम निकालने के लिए अभी अपन ने एक फॉर्मूला देखा था, क्या था, N by two two A plus N minus one into D. A P के अंदर सम निकालने का फॉर्मूला होता है, ठीक है। एन की जगह रख देंगे 12, तो बारह बटा दो कितना हो गया, डायरेक्टली यहाँ पे छः लिख दूँ, टू ए पैंतीस इंटू दो कितना हो गया, देखो सत्तर, प्लस एन माइनस वन, बारह माइनस वन कितना हो गया ग्यारह, और इंटू डी, डी कितना है अपने पास दो, तो दो इंटू ग्यारह कितना हो गया, कुल मिला के हो गया मेरे पास बाईस, सेवेंटी और ट्वेंटी टू कुल मिला के कितना हो गया नाइन्टी टू, और नाइन्टी टू इंटू सिक्स करना है मुझे, नाइन्टी टू इंटू सिक्स करता है, देख लेते हैं कितना मिलता है, छः इंटू दो बारह, यहाँ पे आगे एक चौपन और एक कितना हो गया पचपन, यानी पाँच सौ बावन, पाँच सौ बावन यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा। क्लियर। बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या कह रहा है, A bus started its journey from Ramgarh and reached Devgarh in 44 minutes at its average speed of 50 kilometer per hour. एक बस जो है रामगढ़ से रवाना हुई और देवगढ़ तक पहुंच गई 44 मिनट्स के अंदर, ठीक है। उसकी स्पीड कितनी दे रखी है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है। आगे कह रहा है if the average speed of the bus is increased by 5 kilometre per hour, how much time will it take to cover the same distance. अगर बस की स्पीड को 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाए तो कितना समय लगेगा उसको सेम डिस्टेंस ट्रेवल करने में, ठीक है। तो सबसे पहले तो डिस्टेंस का पता लगाना पड़ेगा, डिस्टेंस थी कितनी। तो अपन को दिया हुआ है सवाल में 50 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है चालीस फोर्टी फोर मिनट्स तक, तो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है सिंपल सा, स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितनी है देखो अपने पास 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, और टाइम कितना है, टाइम दे रखा है 44, टाइम दे रखा है 44 मिनट्स के अंदर है। इसको आवर में चेंज करने के लिए 60 से डिवाइड कर देता है। यहाँ से सॉल्व करने पर मुझे क्या मिल जाएगा, डिस्टेंस मिल जाएगी। इसी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में कितना समय लगेगा अगर गाड़ी की स्पीड को 5 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाए, ये आपको सवाल में पूछा गया। तो पहले देख लेता है डिस्टेंस कितनी है, जीरो से जीरो काट दिया, दो से काट दो बाईस बार में, दो से काट दिया तीन बार में, पाँच इंटू बाईस कितने हो गए देखो एक सौ दस।
बट्टा तीन किलोमीटर, ये दूरी मुझे तय करनी है, ठीक है, ये दूरी मुझे तय करनी है। और स्पीड अपने पास पड़ी है, समय आपको फाइंड करना है। देखो समय का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। टाइम का फॉर्मूला क्या है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितनी है, एक सौ दस बटा तीन, यहाँ पे लिख देते हैं एक सौ दस बटा तीन। और स्पीड कितनी है, तो यहाँ पे ये जो स्पीड है वो यहाँ पे डिवाइड में डायरेक्ट लिख रहा हूँ। देखो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड बढ़ा दिया, पहले कितनी थी, पचास थी, पाँच बढ़ गई तो कितनी हो गई, पचपन हो गई, यानी पचपन किलोमीटर प्रति घंटा से वो गाड़ी चल रही है। अब इसको सॉल्व करना है, पचपन से इसको काट दे, दो बार में कुल मिला के कितना मिल गया, देखो दो बटा तीन घंटे, दो बटा तीन घंटे। आंसर सारे के सारे मिनट के अंदर है, तो घंटे को मिनट में चेंज करने के लिए इंटू साठ से मल्टीप्लाई करते हैं, इसको डायरेक्ट काट दिया, देखो कितनी बार में कट गया, बीस बार में, और बीस इंटू दो कितने हो गए, चालीस, यानी फोर्टी मिनट्स जो है इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी। क्लियर है? आई होप सारे के सारे सवाल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहे हैं। सॉल्यूशन देखने से पहले हर एक सवाल को आप खुद ट्राई करें, तभी आपको प्रॉपर बेनिफिट मिलेगा इन क्लासेस का। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अब आप देख रहे होंगे लेवल धीरे धीरे जो है क्वेश्चंस का अच्छा होता जा रहा है। शुरुआत वाले क्वेश्चंस थोड़े सिंपल होते हैं, उसके बाद इसमें लेवल थोड़ा अच्छा होता जा रहा है सवालों का। तो देखते हैं, देखो अगला सवाल क्या कह रहा है, the speeds of three cars in three cars are in the ratio two three and four, the ratio of the time taken by these car to travel the same distance. तीन अलग अलग कारें हैं, उनकी स्पीड का रेशियो आपको गिवन है। सवाल में आपको पूछ रहा है कि सेम डिस्टेंस ट्रेवल करने में इन तीनों कारों का टाइम का रेशियो क्या होगा, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले कार वन, कार टू और कार थ्री, इन सब की स्पीड का रेशियो आपको क्या दे रखा है, स्पीड का रेशियो देखा है दो, तीन और चार, ठीक है। डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस सेम डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं, तो आप कुछ भी मान लो डिस्टेंस को सेम होनी चाहिए बस। कैलकुलेशन आसान रखने के लिए क्या करते हैं, इन तीनों का एलसीएम में टोटल डिस्टेंस मान लो, हालांकि कुछ भी मान लो, भले माना टोटल डिस्टेंस एक्स या टोटल डिस्टेंस हंड्रेड, कुछ भी मान लो, क्योंकि डिस्टेंस तो सबके लिए सेम ही है। तो अपन कैलकुलेशन आसान रखने के लिए क्या करेंगे, इन सब का एलसीएम जो है उसी को टोटल डिस्टेंस मान लेंगे। तो इन सब का एलसीएम कितना मिल रहा है मुझे, बारह, तो मान लिया टोटल डिस्टेंस बारह है, ठीक है। टाइम निकाल लेते हैं। टाइम निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, टाइम निकालने का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो कार वन को कितना टाइम लग रहा है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, बारह बटा दो कितना छः, बारह बटा तीन कितना चार, और बारह बटा चार कितना तीन। तो टाइम का रेशियो कितना आ गया, छः चार और तीन, छः चार और तीन, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। अगले सवाल को देख लेते हैं। अगला सवाल क्या है, the speeds of A and B are in the ratio three is to four, A takes twenty minutes more than B to reach destination, in what time does A reach the destination. A और बी की स्पीड का रेशियो आपको तीन अनुपात चार दे रखा है, ठीक है। आगे ये कह रहा है कि ए को बी से बीस मिनट ज़्यादा लगते हैं किसी डेस्टिनेशन पर पहुंचने में, ठीक है। तो सवाल में पूछ रहा है कि ए को एक्चुअल में टाइम कितना लगा, ये आपको फाइंड करना है।
तो लगभग इसी तरीके से करेंगे जैसे अपन ने लास्ट वाला सवाल किया था ए और बी, ठीक है। यहाँ पे इनकी स्पीड का रेशियो अपन को कितना दे रखा है, तीन और चार दे रखा है। यहाँ पे लिख देते हैं तीन और चार। डिस्टेंस तो सेम तय कर रहे हैं, वो भी सेम डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं, इसका मतलब डिस्टेंस तो सेम ट्रेवल कर रहे हैं, तो डिस्टेंस अपन यहाँ पे लिख देते हैं। अब फिर से वही कुछ भी मान लो, कैलकुलेशन आसान रखने के लिए इनका एलसीएम मानेंगे कितना, बारह। तो टाइम कितना कितना लगेगा, बारह बटा तीन यानी कितना चार, और बारह बटा चार यानी कितना तीन। यहाँ तक क्लियर, आई होप यहाँ तक आपको पूरी तरीके से क्लियर होगा। अब यहाँ पे कह रहा है सवाल में कि सेम डेस्टिनेशन पर पहुंचने में ए को बी से 20 मिनट ज़्यादा लग रहे हैं, लेकिन अगर मैं इस कंडीशन को देखता हूँ तो ए का जो टाइम है चार है, बी का टाइम तीन है, कितना समय ज़्यादा लग रहा है ए को, एक का समय ज़्यादा लग रहा है, लेकिन एक्चुअल में कितना समय ज़्यादा लग रहा है, बीस का समय ज़्यादा लग रहा है। यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, बीस मिनट है, एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, बीस मिनट है। तो इस चार यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, इंटू बीस कर दूंगा, कितना मिल जाएगा मुझे, अस्सी मिनट। यानी ए को एक्चुअल में कितना समय लगा, अस्सी मिनट का समय लगा, और अस्सी मिनट का मतलब कितना होता है, एक घंटा और बीस मिनट। तो एक घंटा और बीस मिनट इस क्वेश्चन में अपना आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। देखो एक बटा तीन का मतलब क्या होता है, एक सही एक बटा तीन का मतलब एक घंटा तो पूरा, और एक बटा तीन एक घंटे का वन थर्ड कितना होता है, बीस मिनट ही तो होता है। यानी एक तरीके से ऑप्शन ए ही अपना करेक्ट आंसर है। क्लियर। बढ़ते हैं अगले सवाल की, और अगला सवाल क्या कह रहा है, The speed of an electric train is 25% more than that of steam engine steam engine train. What is the time taken by an electric train to cover a distance which a steam train takes 4 hour and 25 minutes to cover? Electric train की जो स्पीड है वो स्टीम ट्रेन की इंजन से 25% ज़्यादा है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। तो आपको सवाल में पूछ रहा है कि इलेक्ट्रिक ट्रेन को कितना समय लगेगा कुछ दूरी तय करने में, जिस दूरी को स्टीम ट्रेन जो है वो इस समय में तय करती है। ठीक है, ये आपको करना है। तो वही इसी तरीके से करेंगे। यहाँ पे एक तरफ इलेक्ट्रिक ट्रेन लिख देते हैं, एक तरफ लिख देते हैं स्टीम ट्रेन। 25% ज़्यादा है, मतलब अगर ये चार है तो ये पाँच है, ये स्पीड का रेशियो आ गया इलेक्ट्रिक ट्रेन और स्टीम ट्रेन। ठीक है, इन दोनों का एलसीएम यहाँ पे लिख देंगे बीस, ये अपना क्या हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस हो जाएगी। भाई कुछ भी लिख सकते हैं, कैलकुलेशन आसान रखने के लिए एलसीएम लेना है जैसा अपन शुरुआत से करते आ रहे हैं। यहाँ से मिल जाएगा टाइम बीस बटा पाँच कितना चार, बीस बटा चार कितना पाँच, मतलब बीस यूनिट तय करने में इलेक्ट्रिक ट्रेन को चार समय लग रहा है और स्टीम ट्रेन को पाँच समय लग रहा है। लेकिन ये सिर्फ एक रेशियो है, एक्चुअल वैल्यू नहीं है। एक्चुअल वैल्यू अपन अब कंपेयर करवाएंगे। स्टीम ट्रेन को एक्चुअल में इतना समय लगता है, कितना, चार घंटे और पच्चीस मिनट। यानी ये जो पाँच है वो पाँच नहीं, एक्चुअल में कितना है, चार घंटे और पच्चीस मिनट है। चार घंटे का मतलब कितना होता है, चार घंटे, एक घंटे में साठ मिनट है, तो चार घंटे में कितने होंगे, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस मिनट होंगे। तो दो सौ चालीस और पच्चीस कुल मिला के कितने हो गए, दो सौ पैंसठ। यानी मैं कह सकता हूँ पाँच यूनिट जो है वो दो सौ पैंसठ मिनट के इक्वल है। पाँच यूनिट जो है वो दो सौ पैंसठ के इक्वल है। तो चार यूनिट किसके इक्वल होंगे, इलेक्ट्रिक ट्रेन का टाइम अपन को निकालना है, चार यूनिट किसके इक्वल होंगे ये आपको फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, दो सौ पैंसठ पे पाँच का डिवाइड लगा देंगे तो एक यूनिट की वैल्यू मिल गई, मुझे चाहिए चार यूनिट की वैल्यू, तो यहाँ पे एक चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ से जो मिलेगा उतना मिनट अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा।
इसको काटते देखो पाँच से काटा तो पाँच और तीन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चार इंटू तीन बारह, और इसको भी मल्टीप्लाई कर लिया अपन ने तो बारह यहाँ पे एक आ गया, बीस और एक इक्कीस, यानी दो सौ बारह मिनट। दो सौ बारह मिनट अपना करेक्ट आंसर है। सारा के सारा ऑप्शन आवर के अंदर है तो अपन भी इसको आवर में चेंज कर लेते हैं। आवर में चेंज करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड कर लो। सिक्सटी से डिवाइड किया तो देखो तीन बार तक तो पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है एक सौ अस्सी तक, तीन बार तक पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है एक सौ अस्सी तक, एक सौ अस्सी तक चला गया। पीछे कितना बच रहा है, बत्तीस बच रहा है, यहाँ पे लिख लेते हैं बत्तीस, और अपॉन में कितना है साठ, तो अपॉन में साठ। ये जो है एक्स्ट्रा वाली ये मिनट है, इसको चेंज कर लेते हैं। चार से काटा आठ बार में और चार से काट दिया पंद्रह बार में, तो कितना आया तीन सही आठ बटा पंद्रह, तीन सही आठ बटा पंद्रह, यानी ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो गाइस I hope सारे के सारे सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। अगर आपको पसंद आए हैं सारे के सारे सवाल और उनके सॉल्यूशन तो कमेंट में लिख के बताएं आपको कैसा लगा, और वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.